कि आपको याद होगा जिनके सीने में इसलिए गोली दाग दी गए थी क्योंकि पहाड पर पाया गया था क्या पहाड को चड़ना हमारा गुणा है आज मानन्य राज ठाकरे मानन्य ओवेसी साहब को दिखता है अगले समुदाय का दर्द क्या हमारा नर्शार किसी को दिखा है इसलिए आज हम चाहेंगे मानन्य अस्पी साहब मौझूद है मानन्य डेस्पी साहब मौझूद है और मीडिया जगत के जितने भी लोग मौझूद है कि बल्स दो पक्ष रखा जाए एक पक्ष ना सुनी जाए यह पहाड हमारा है यहां हमारी दिन्चरिया का संचालन होता है यह हमारी आस्था का केंद है और तो हम चाहेंगे अंतिम एक मिनट कहेंगे कि हमने क्या नहीं दिया जो लोग गुजराच से चलकर आए उन्हें अरभपती बना दिया और आपने यहीं पीट चाड़के में चार बेटों का नाम लूंगा मिहिर बेसरा किसुन हास्दा आपके लोगों को हमने अरभ पती बनाया और आपने हमारे बेटों को नक्सली बना दिया यह अन्याय का खेल कर तक होगा इसलिए नौजावानों समय नहीं है फिर अंदोलन होगा हम लोग फिर अपनी बातों को रखेंगे और रणीती फिर त्यार करेंगे क्योंकि पिछले साल भर में हमने दिखा दिया है कि अंदोलन के माध्यम से जारकन जिंदा है इसलिए आज आप लोग भी धेरी रखेंगे हम मानते हैं अभी वावस्ता में है थोड़ी सी आक्रमक्ता दिखती है लेकिन अंतता आप से निवेदन करना चाहेंगे आप लोग अनुसासन का धीर लिया जा रहा है उनका एक डिस्निल जमीन नहीं है उन्हेंने जहां कोठी बनाया है वह सेंटी की जमीन है इस बात को भी जानना होगा साथ ही साथ मैं आप से निवेदन करना आप इस बात को